हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं अपने पिछले वीडियो की तरह इस बार भी आपके लिए एक रोचक कहानी लेकर आई हूँ। इस कहानी में भी जीवन की अमूल्य सीख छिपी हुई है। तो चलो मैं आपको कृष्ण और शेर की कहानी सुनाती हूँ। एक दिन एक धनी व्यापारी घने जंगल से गुजर रहा था। उसके हाथ में एक चमकदार सोने का कड़ा था। इत्तेफाक से रास्ते में झाड़ियों के पीछे एक भूखा शेर शिकार की प्रतीक्षा में छिपा हुआ था। व्यापारी के निकट आते ही शेर ने उस पर आक्रमण कर दिया। थोड़ी ही देर में उसने व्यापारी का मांस खा लिया और उसका सोने का कड़ा अपने पास रख लिया। कुछ वर्षों के पश्चात वह शेर बूढ़ा तथा कमजोर हो गया। अब वह शिकार भी नहीं कर पाता था। उसने सोचा कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे सरलता से भोजन मिल जाया करे। फिर उसने सोचा, मैंने सुना है कि मनुष्य के लिए सोना बहुमूल्य होता है। शायद मैं इस सोने के कड़े की सहायता से जंगल में आने वाले लोगों को आकर्षित कर सकूं और उन्हें मारकर अपना जीवन आराम से व्यतीत कर सकूं। जैसा उसने सोचा था वैसा ही हुआ। अब उसे प्रतिदिन सरलता से शिकार मिलने लगा। एक दिन एक गरीब व्यक्ति जंगल से गुजरा। उसका नाम कृष्ण था। स्वभाव से वह सरल, परिश्रमी, ईमानदार व समझदार था। शहर में मजदूरी करके जो पैसे बचे थे उन्हें लेकर वह अपनी माँ से मिलने के लिए गांव जा रहा था कि तभी लंबी लंबी घास के पीछे से एक आवाज सुनाई दी, मित्र, क्या आप मेरी बात सुनने के लिए रुक सकते हैं? कृष्ण ने चारों तरफ देखा पर उसे आसपास कोई भी दिखाई नहीं दिया। अचानक झाड़ियों के पीछे उसकी नजर एक चमकती चीज पर पड़ी और उसने पीछे खड़े उस बूढ़े शेर को देखा। शेर ने अपने पंजों में एक सोने का कड़ा दबा रखा था। शेर बोला, घबराओ नहीं मित्र, मेरे पास आओ और ये सोने का चमकदार कड़ा मुझसे उपहार के रूप में ले लो। शेर की बात सुनकर कृष्ण बोला, अरे तुम क्या मुझे मूर्ख समझते हो? तुम्हारे पास आकर मैं अपने को खतरे में नहीं डाल सकता। शेर बोला, मित्र, तुम्हारा सोचना बिल्कुल सही है। सभी जानते हैं कि शेर हिंसक होता है, लेकिन जरा मेरी तरफ तो देखो, मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ। मैं तो बस ये सोने का कड़ा आपको देना चाहता हूँ। शेर की ईमानदारी भरी बातें सुनकर कृष्ण सोचने लगा, यदि शेर ने अपने स्वभाव को बदल ही दिया है तो उसके पास जाने में कोई खतरा नहीं। वैसे भी उसके द्वारा दिए जाने वाले सोने की कड़े से मैं अपनी गरीबी दूर कर सकता हूँ। शेर की बातों में आकर कृष्ण शेर की ओर बढ़ा।
अपनी ओर बढ़ता देख शेर के मुंह में पानी आ गया और वे उठ खड़ा हुआ। चालाक शेर तो पहले से ही कृष्ण के समीप आने की प्रतीक्षा कर रहा था कि तभी उस व्यक्ति के विवेक ने उसे सचेत किया। उसने सोचा कि उसकी माँ उसे देखने की आशा में जीवित है, न कि पैसों के इंतजार में। तो सोने के कड़े का लालच त्याग कर कृष्ण अपने प्राणों की रक्षा कर वहां से नौ दो ग्यारह हो लिया। शेर की चालाकी धरी की धरी रह गई। तो दोस्तों, ये कहानी यहाँ खत्म होती है और जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा था, इसमें जीवन की अमूल्य सीख छिपी हुई है। आपको पता है, इस कहानी में एक नहीं बल्कि दो दो सीख छिपी हुई हैं। पहली, हमें कोई भी निर्णय लेने से पहले अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी, लालच बुरी बला है, इसलिए हमें लालच नहीं करना चाहिए। धन्यवाद। स्टे होम, स्टे सेफ। जय हिंद।